Hello everyone, welcome back to my channel. आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए देखते हैं आज की ये रेसिपी। और इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने ले लिया है एक बड़ा सा मिक्सिंग बोल और इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप के करीब सूजी। तो यहाँ पर जो ये नाश्ता मैं बना रही हूँ सूजी और बेसन से बना रही हूँ, जिससे कि बहुत ज़्यादा हेल्दी होगा और साथ ही साथ इसमें मैं तेल का यूज़ बिल्कुल नहीं करने वाली हूँ। तो इसके बाद मैंने यहाँ पर डाल दिया है एक कप के करीब बेसन। तो दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे, ड्राई में ही मिलाएंगे, पानी नहीं डालेंगे। तो मिलाने के बाद इसमें मिलाएंगे काफ़ी सारी सब्जियाँ, जो भी सब्जियाँ आपको पसंद है इसमें बहुत ही बारीक कट करके आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ बीन्स, गाजर, प्याज, पत्ता गोभी और यहाँ पर मैंने लिया है साथ में शिमला मिर्च। सभी चीज़ों को बारीक कट करके लिया है, हरी मिर्च ले ली है स्वाद के अनुसार। तो ये सारी चीज़ें मैं डाल देती हूँ। अगर आप इसमें कोई और सब्जी भी ऐड करना चाहें, स्किप करना चाहें तो आराम से कर सकते हैं। साथ में इसमें आप आलू भी डाल सकते हैं, मैंने इसमें आलू नहीं डाला है तो कच्चे आलू को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर ये सब्जियाँ मैंने डाल दी है। तो यहाँ पर सारी सब्जियाँ मैंने एक चौथाई कप के आसपास ली है, उतना ही डाला है। और सभी को मैंने बहुत ज़्यादा बारीक कट किया है। इसके साथ इसमें आधा चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक भी डाल रही हूँ। और इसके बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ इसमें हल्दी का पाउडर। इसके साथ ही यहाँ पर ऐड कर देंगे लाल मिर्च का पाउडर। और इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डाल रही हूँ, बहुत कम मसालों से बनाऊँगी। तो यहाँ पर ये मसाला मैं यूज़ कर रही हूँ मैगी का मसाला है मैजिक, जिससे कि जो ये नाश्ता है बहुत ज़्यादा टेस्टी और यमी बनने वाला है। तो यहाँ पर मैंने मैगी मसाला है मैजिक के दो पाउच डाले हैं, साथ में थोड़ा सा नमक भी डाल दिया है। मैगी मसाला में ऑलरेडी नमक है तो नमक मैंने बहुत ही कम डाला है। इसके बाद मैंने इसे ड्राई ही इस तरीके से मिला लिया है। मिलाने के बाद इसमें बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए बिल्कुल से आटे की तरह तैयार करना है, गीला नहीं करना है, बैटर नहीं बनाना है। ऐसे हम आटा गूंदते हैं बिल्कुल वैसे ही तैयार करना है, इसलिए पानी बिल्कुल थोड़ा थोड़ा डालते हुए इसे मिलाएंगे। तो पहले मैं इस तरीके से हाथों से अच्छे से मिला लेती हूँ, क्योंकि सब्जी में भी काफ़ी मॉइस्चर होता है, जिसकी वजह से जो ये आटा है ज़्यादा पानी डालने से गीला हो सकता है। तो इसके बाद मैंने यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डाल दिया है और इस तरीके से डालते हुए इसे हम अच्छे से आटे की तरह तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं क्या यहाँ पर जो आटा है बिल्कुल तैयार हो चुका है, बहुत ही ज़्यादा कलर भी बहुत प्यारा आया है इसमें और ये आटा हमारा बिल्कुल तैयार हो गया। इसके बाद हाथों पे थोड़ा सा तेल लगाएंगे और आटे को अच्छे से हम क्लीन कर लेंगे। इसके बाद इसे मैं कवर करके रख दे रही हूँ दस मिनट के लिए, ताकि आटे को रेस्ट मिल जाए। तो दस मिनट के बाद जो आटा है हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। तो इसे मैं दोबारा से अच्छे से थोड़ा सा हाथों पे तेल लगा के गूंद लेती हूँ, क्योंकि जो ये आटा है हाथों पे चिपकता है। तो हाथों पे मैंने थोड़ा तेल लगा के इसे दोबारा से अच्छे से मैश कर लिया है, गूंद लिया है। और इसके बाद इसको मैं दो पार्ट में डिवाइड कर दूँगी। तो यहाँ पर इसे मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। डिवाइड करने के बाद इसके हम दो बड़े-बड़े रोल बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैं इसे ले लेती हूँ चॉपिंग बोर्ड पे। तो यहाँ पर इसको मैं रोल बना लेती हूँ।
तो जैसे बेसन के गट्टे बना के तैयार करते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पर इसके रोल बनाने हैं। तो यहाँ पर ये जो रोल हैं, थोड़े मोटे ही हमें रखने हैं, बहुत ज़्यादा पतले नहीं करने हैं। तो मैं इसको इस तरीके से रोल बना लेती हूँ और आराम से रोल तैयार हो जाता है। हाथों में सिर्फ तेल लगाइए और इस तरीके से रोल करते जाइए। तो यहाँ पर ये दो बड़े से रोल बन के तैयार हो जाएंगे और इसे हमें स्टीम करना है। तो इसे हम बहुत ज़्यादा तेल में फ्राई नहीं करने वाले हैं। तो मैं इसे स्टीम करना है। तो यहाँ पर दो रोल मैंने बना के तैयार कर लिए हैं और गैस पर मैंने कढ़ाई में पानी रख दिया है। चाहे तो आप स्टीमर का यूज़ कर सकते हैं स्टीम करने के लिए। उसके ऊपर एक मैंने बड़ी सी छलनी लगाई है और इस छलनी को मैंने थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लिया, जिससे कि जब ये हम दो रोल रखें उसके ऊपर तो ये चिपके नहीं। तो यहाँ पर मैंने इसे देखिए ब्रश की हेल्प से थोड़ा सा ऑयल से इस तरीके से लगा लिया है, जिससे कि हमारे जो ये रोल हैं बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं। और पानी जो है गर्म हो चुका है, मैंने इसे कवर कर दिया था पहले ही। इसके बाद दोनों रोल को इसमें रख देंगे और केवल पंद्रह मिनट के लिए स्टीम करेंगे। तो पंद्रह मिनट में ही जो हमारे रोल हैं बहुत अच्छे स्टीम हो जाएंगे, क्योंकि मैं सब्जियां जो हैं बहुत बारीक कट करके डाली हैं और बेसन और सूजी को जो पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो पंद्रह मिनट के बाद ही आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे से ये स्टीम हो चुके हैं। तो यहाँ पर हमारे रोल स्टीम हो गए हैं। स्टीम करने के बाद मैंने इसे ठंडा भी कर लिया था। ठंडा करने के बाद यहाँ पर रोल के पीसेस बना लेने हैं। तो आप मोटा पतला कैसे भी इसे रख सकते हैं, लेकिन जब ठंडा हो जाए तभी इसे कट करें, बिल्कुल भी ये टूटेगा नहीं। तो यहाँ पर देख देख सकते हैं कि बिल्कुल ये ठंडा हो चुका है, तभी मैं इसे कट कर रही हूँ और बहुत अच्छे से पीसेस में कट जा रहे हैं, कहीं भी इसमें क्रैक नहीं पड़ रहे हैं, टूट नहीं रहा है ये। तो आराम से कट जाता है एक बार में ही। आप चाहें तो इस तरीके से पीसेस को कट करके किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख के आप फ्रीजर में रख सकते हैं। तो एक हफ्ते तक आराम से इसे तैयार करके इस तरीके से रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और इसे ऐसे भी खा सकते हैं। तो इसे इसे मैं बनाने वाली हूँ एक तड़के के साथ, जिससे कि और ज़्यादा टेस्टी लगेगा। आप चाहें तो ये बिल्कुल तैयार है, इसे खाया जा सकता है आराम से। तो यहाँ पर जो दूसरा रोल है उसे भी मैं कट करके तैयार कर लेती हूँ। और यहाँ पर सारे रोल मैंने कट करके तैयार कर लिया है, दोनों ही आप देख सकते हैं यहाँ पर ये रोल बिल्कुल कट गए हैं और बहुत ज़्यादा प्यारा सा कलर भी आया इनमें, हरा पीला सारा बहुत सुंदर लग रहा है ये देखने में भी। तो अब चलते हैं इनमें तड़का लगाने के लिए। तड़का लगाने के लिए गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है और इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच के करीब घी। तो इसे मैं घी के साथ बनाने वाली हूँ, आप चाहें तो तेल बटर कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दो चम्मच घी डालने के बाद जैसे ये गर्म हो जाता है इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा सरसों, दोनों चीज़ें डाल रही हूँ मैं, आप चाहें तो एक भी डाल सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर मैं ये तिल डाल दिए, तो मेरे पास ये रोस्टेड तिल थे, आपके पास अगर नॉर्मल वाले भी है तो वो भी डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर मैंने ऐड किया इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च की वजह से जो नाश्ता है बहुत ज़्यादा चटपटा मज़ेदार बनने वाला है।
यहाँ पर मैंने तीनों चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है, अच्छे से सभी चीज़ें भुन गई हैं। आप देख सकते हैं हमारा जो ये तड़का बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो इसी तड़के में हम डालेंगे ये जो हमने रोल कट करके रखे हुए हैं। तो मैंने जैसा कि पहले भी बताया कि आप इसे बिना तड़के के भी खा सकते हैं, ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। लेकिन अगर आप इसे और ज़्यादा टेस्टी बनाना चाहते हैं तो इस तरीके से एक, एक सिंपल सा तड़का लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये सारे कटे हुए रोल जो थे वो इसमें डाल दिए हैं और डालने के बाद तीन से चार मिनट केवल इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है, जिससे कि जो सारी चीज़ें हमने इसमें डाली है सभी पीसेस में बहुत अच्छे से कोट हो जाएगी और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगेगा। तो मैंने इसे डाल लिया है और इसे मिला दिया है। मिलाने के साथ साथ इसमें हम चाट मसाला भी ऐड करेंगे, जिससे कि चाट मसाले की जो है सभी पीसेस पे बहुत अच्छी कोटिंग आ जाएगी और ये चटपटा सा भी लगेगा खाने में। तो यहाँ पर ये मैंने चाट मसाला डाल दिया है और साथ में यहाँ पर थोड़ा सा मैंने चिल्ली फ्लेक्स डाला है। आप लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो स्किप कर सकते हैं इसे। और जैसे ही तीन से चार मिनट हो जाएगा तो इसमें ऐड कर देंगे हरा धनिया। तो इस तरीके से हमारा ये जो बेसन, सूजी और सब्जियों से बना हुआ नाश्ता बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो ये नाश्ता आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आप शाम की चाय के साथ, सुबह के नाश्ते में या कभी भी जब भी छोटी मोटी भूख लगी हो तब भी आप इसे तैयार कर सकते हैं और ये सभी को पसंद आएगा। बच्चे बड़े सभी पसंद करने वाले हैं इस नाश्ते को, चटनी के साथ, डिप के साथ या फिर ऐसे ही आप इसे इंजॉय कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इस तरीके से ज़रूर बनाइए, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, मेरे साथ कमेंट करके शेयर कीजिए कि सब्जियों वाला ये नाश्ता आपको कैसा लगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.